Hello and good morning all of you. Daily news के परिवार में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आपको पता होगा कि हर सुबह हम आपके लिए 10 महत्वपूर्ण Current Affairs लेकर आते हैं और पूरे डिटेल के साथ उसे देखते हैं। और आज का भी आपका Current Affairs आ गया, तो चलिए देखते हैं आज के महत्वपूर्ण Current Affairs को। आज डेट है 7 अक्टूबर 2020 और आज का पहला प्रश्न, अंतर्राष्ट्रीय शिक्षक दिवस यानी इंटरनेशनल टीचर्स डे 2020 का विषय क्या है, इसका थीम आपको बताना है। इंटरनेशनल टीचर्स डे 2020 का थीम क्या है, और आपका सही जवाब हो जाएगा option D, teachers leading in crisis reimagining the future. ये 2020 का इंटरनेशनल टीचर्स डे का थीम है। अब आपका एक क्वेश्चन और बन सकता है कि इंटरनेशनल टीचर्स डे यानी अंतर्राष्ट्रीय शिक्षक दिवस इसे मनाया कब जाता है? तो इसे 5 अक्टूबर को प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय स्तर पर मनाया जाता है। तो राष्ट्रीय स्तर पर मनाया जाता है यानी यूनाइटेड नेशन के द्वारा इसे मनाया जाता है। इसे यूनाइटेड नेशन उन्नीस सौ चौरानवे से इसकी शुरुआत की गई है, इसे मनाया गया है। और इसे शिक्षकों का जो विशिष्ट कर्तव्य होता है, समाज में जो अपना कर्तव्य करते हैं, जो अपना कार्य करते हैं, उन्हें सपोर्ट करने के लिए, सम्मान देने के लिए इसे मनाया जाता है। आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 2, किस देश ने फिनिक्स सेटलमेंट को राष्ट्रीय धरोहर स्थल घोषित किया है? फिनिक्स सेटलमेंट को, फिनिक्स सेटलमेंट को राष्ट्रीय स्थल धरोहर को घोषित किया गया किस देश के द्वारा? और आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी, साउथ अफ्रीका के द्वारा यह घोषित किया गया। यह क्यों घोषित किया गया है? महात्मा गांधी का जन्मदिन 2 अक्टूबर का था और इस पर महात्मा गांधी का एक सौ इक्यानवा जयंती हुआ था। तो महात्मा गांधी के एक सौ इक्यानवे जयंती पर दक्षिण अफ्रीका की सरकार ने डरबन में यह कार्य किया है, जो फिनिक्स सेटलमेंट था उसको राष्ट्रीय धरोहर घोषित कर दिया। क्योंकि गांधी जी, आपको पता होगा कि गांधी जी साउथ अफ्रीका गए हुए थे केस लड़ने के लिए और उन्होंने साउथ अफ्रीका में बहुत सारे कार्य भी किए, जो साउथ अफ्रीका में भारतीय रह रहे थे उनके लिए या साउथ अफ्रीका के लिए बहुत सारा कार्य किए थे। महात्मा गांधी का साउथ अफ्रीका से काफ़ी पुराना रिलेशन है, इसलिए महात्मा गांधी के सम्मान में साउथ अफ्रीका की सरकार ने यह कार्य किया है डरबन में। गांधी जी ने फिनिक्स सेटलमेंट में एक आश्रम की भी स्थापना की हुई थी, वहाँ पर इन्होंने सत्याग्रह का प्रयोग किया हुआ था और फिनिक्स सेटलमेंट में ही गांधी जी अपना अखबार इंडियन ओपिनियन का प्रकाशन किए हुए थे। इसके लिए यह स्थल गांधी जी से रिलेटेड था, तो इसको राष्ट्रीय धरोहर घोषित कर दिया गया है साउथ अफ्रीका की सरकार के द्वारा। अब साउथ अफ्रीका यानी साउथ अफ्रीका की तीन राजधानी है। एक राजधानी है उसकी प्रिटोरिया, तो प्रिटोरिया इसकी राजधानी है, यह कार्यकारी राजधानी है, कार्यपालिका की राजधानी है। एक दूसरा राजधानी है ब्लोमफाटेन, ब्लोमफाटेन जो है यहाँ की न्यायिक यानी जुडिशियल कैपिटल है। और तीसरी राजधानी है इसकी केप टाउन, केप टाउन विधायी कैपिटल है। फिर से बोल दे रहे हैं, विधायी कैपिटल केप टाउन, न्यायिक कैपिटल ब्लोमफांटेन और कार्यकारी कैपिटल प्रिटोरिया। यहाँ के राष्ट्रपति हैं सीरियल रामाफोसा और यहाँ की मुद्रा है रेंड।
आगे चलेंगे क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ। तीन वैज्ञानिक, पहला नाम है रोजर पेनरोज, दूसरा है एंड्रिया घेज, तीसरा रेनहार्ड जेन जेल। इनको किस श्रेणी का नोबेल पुरस्कार दिया? अभी आपको पता होगा कि नोबेल पुरस्कार की घोषणा हो रही है, नोबेल पुरस्कार दिया जा रहा है। तो क्वेश्चन मिल रहा है कि ये जो तीनों व्यक्ति हैं, इन तीनों व्यक्ति को किस क्षेत्र का नोबेल दिया गया है, और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, इन तीनों व्यक्ति को फिजिक्स का नोबेल दिया गया है। रोजर पेनरोज जो है, इन्होंने ब्लैक होल से संबंधित खोज किया हुआ था, तो ब्लैक होल से संबंधित खोज करने के लिए रोजर पेनरोज को ब्लैक होल से संबंधित खोज के लिए इन्हें अवार्ड दिया गया है। और एंड्रिया घोज और रेन जेनजेल, इन दोनों को आकाश गंगा का केंद्र में सुपरमैसिव कॉम्पैक्ट ऑब्जेक्ट की खोज के लिए इन्हें यह अवार्ड दिया गया है। यह अवार्ड जो होगा, इस अवार्ड की राशि जो होगी, इस अवार्ड की राशि को दो भागों में बांटा जाएगा। एक भाग मिलेगा पेनरोज को और बाकी का जो आधा भाग होगा इसमें दोनों को मिलेगा, यानी एंड्रिया गेज और रेनहार्ड को हाफ में से आधा आधा मिलेगा और आधा हिस्सा मिलेगा रोजर पेनरोज को। आपको कल ही मैंने वीडियो में बतलाया हुआ था ये तो फिजिक्स का था, इसके पहले चिकित्सा का नोबेल भी दिया गया है। तो चिकित्सा का नोबेल भी तीन आदमी को दिया गया है, Harvey J Alter, Michael Houghton और चार्ल्स एम राइस, इन तीनों को चिकित्सा का नोबेल दिया गया। और आज जो क्वेश्चन है ये किसका है, भौतिकी यानी फिजिक्स का नोबेल। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर चार, विश्व अंतरिक्ष सप्ताह 2020 का विषय क्या है? तो एक तो इसका विषय बताना है और दूसरा विश्व अंतरिक्ष सप्ताह जो है यह दस से चार से दस अक्टूबर के बीच मनाया जाता है। तो दो क्वेश्चन हो गया कि विश्व अंतरिक्ष सप्ताह कब मनाया जाता है, तो यह चार अक्टूबर से दस अक्टूबर के बीच मनाया जाता है और इसका विषय 2020 का थीम क्या है, और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी सैटेलाइट इंप्रूव लाइफ्स, ये इसका सैटेलाइट इंप्रूव लाइट ये इसका थीम है। चार अक्टूबर, अब इसे चार से दस अक्टूबर के बारे में तो इसकी कुछ कहानी है उसके बारे में बतलाता हूँ। चार अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन यानी नाइनटीन फिफ्टी सेवन को पृथ्वी पर पहला कृत्रिम उपग्रह स्पुतनिक वन को लॉन्च किया गया था। पृथ्वी से पहली बार किसी उपग्रह को लॉन्च किया गया था, वह उस उपग्रह कब किया गया था? तो चार अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन को किया गया था, स्पुतनिक वन को लॉन्च किया गया था। और दस अक्टूबर उन्नीस सौ सड़सठ को संयुक्त राष्ट्र ने बाहरी अंतरिक्ष के अन्वेषण पर उपयोग स्थिति का शासन पर संयुक्त राष्ट्र ने करार किया हुआ था। इसके लिए चार अक्टूबर और दस अक्टूबर दोनों महत्वपूर्ण था, इसीलिए इसे चार से दस अक्टूबर के बीच में मनाया जाता है। यह उत्सव जो है, जो है, यह उत्सव अंतरिक्ष सप्ताह जो है, इसे मानव की बेहतर स्थिति के लिए, विज्ञान के लिए, प्रौद्योगिकी के लिए अतुल योगदान पर जोर दिया जाता है। उन्नीस सौ से यूनाइटेड नेशन ने इसे मनाने की घोषणा की। उन्नीस सौ निन्यानवे में यूनाइटेड नेशन की महासभा ने बोला कि 4 से 10 अक्टूबर के बीच में अंतरिक्ष सप्ताह मनाया जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच, वर्चुअल रेज 2020 समिट का उद्घाटन हाल ही में पीएम मोदी ने इसका उद्घाटन किया। यह उद्घाटन यह किस चीज़ के महत्व पर इसको आयोजित किया गया था? और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के महत्व पर इसे आयोजित किया गया है। और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यह समिट जो है, यह समिट पाँच दिन तक चलने वाला एक समिट है। अब इसमें एक नाम आया है रेज। रेज का फुल फॉर्म क्या होगा? Responsible artificial intelligence for social empowerment. फिर से मैं एक बार बोल देता हूँ, responsible artificial intelligence for social empowerment, ये इसका फुल फॉर्म है। इस समिट को सरकारी इंडस्ट्री और एकेडमिया के साथ मिलकर आयोजित कर रही है। इसमें स्वास्थ्य पर, शिक्षा पर, कृषि पर के ट्रांसफॉर्मेशन सब चीज़ पर ध्यान दिया जाएगा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का क्या किया कार्य किया जाएगा? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मतलब कृत्रिम बुद्धि, मशीन जो होगा वो मनुष्य की तरह सोचेगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर छः, किस राज्य की लाल चेरी मिर्च जिसे स्थानीय रूप से डाले खुरसन, जिसे स्थानीय रूप से क्या बोला जाता है? इसे स्थानीय रूप से बोला जाता है डाले खुरसन, खुरसीनी इसे स्थानीय नाम से बोला जाता था। डरले खुरसीनी का भौगोलिक संकेत यानी GI Tag प्राप्त हुआ वह यह किस राज्य की मिर्च है? और आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए सिक्किम। सिक्किम की यह एक मिर्च है जिसे लाल चेरी मिर्च या उसको स्थानीय नाम से बोला जाता है डरले खुरसीनी। यह सबसे तीखी मिर्चों में से एक मिर्च है। यह सबसे तीखी मिर्च है। इसकी कीमत 480 रुपया प्रति केजी इसकी कीमत है। और इसे इसे GI Tag देने के लिए उत्तर पूर्वी क्षेत्रीय कृषि विपणन निगम लिमिटेड ने इसके लिए आवेदन किया हुआ था, आवेदन किया था और इसे GI Tag मिला। दोस्तों GI Tag से रिलेटेड वीडियो हमारे प्लेलिस्ट में होगा जिसमें GI Tag से रिलेटेड हर चीज़ दिया गया है, काफ़ी अच्छे से उसे समझाया गया है, उस पर क्वेश्चन आंसर टेस्ट भी लगाया गया, तो उसे आप निश्चित तौर पर देंगे। उसका डिस्क्रिप्शन, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक होगा जिसे आप देख लेंगे। काफ़ी महत्वपूर्ण तरीके से समझाया गया। अगर GI Tag से कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप उसे गलत नहीं करेंगे। अब यह सिक्किम के द्वारा की गई है, तो सिक्किम की राजधानी गंगटोक है, सिक्किम के सीएम प्रेम सिंह तमांग और सिक्किम के गवर्नर है गंगा प्रसाद। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सात, भारत का पहला कौन हवाई अड्डा है जो पूरी तरह से सौर ऊर्जा से संचालित होगी? भारत में पहली बार ऐसा कोई हवाई अड्डा एयरपोर्ट बन रहा है जो पूरी तरह से सौर ऊर्जा से संचालित होगी, यानी वहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी बिजली का उपयोग नहीं किया जाएगा, सौर ऊर्जा से ही यह संचालित होगी। और आपका सही जवाब हो जाएगा पुडुचेरी एयरपोर्ट, यानी ऑप्शन बी आपका सही जवाब होगा। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी एएआई के अंतर्गत जो भी एयरपोर्ट है इसमें पहला एयरपोर्ट बना है जो पूरी तरह से सौर ऊर्जा से संचालित होगी।
इसे 2 अक्टूबर 2020 को चालू किया गया था, गांधी जी के जन्मदिन पर इसे चालू किया गया था और इस संयंत्र में 2.8 करोड़ रुपया की लगाई गई है इसे बनाने के लिए। अब पुडुचेरी में हुई थी। पुडुचेरी के सीएम हैं बी नारायण स्वामी और यहाँ के उपराज्यपाल हैं डॉक्टर किरण बेदी। देखिए दोस्तों, यूटी पुडुचेरी एक यूटी है, यानी यूनियन टेरिटरी है, संघ शासित प्रदेश है। तो संघ शासित प्रदेश में कहीं प्रशासक होते हैं और कहीं उपराज्यपाल होते हैं। एक्चुअल संघ शासित प्रदेश में जो राष्ट्रपति का एजेंट होते हैं, संघ शासित प्रदेश का प्रशासन राष्ट्रपति के हाथ में होता है, उनके एजेंट जो रहते हैं उन्हें प्रशासक बोला जाता है। और प्रशासक का नाम क्या रखना यह राष्ट्रपति पर पूरी तरह से डिपेंडेंट रहता है। तो तीन जगह, एक दिल्ली, दूसरा पुडुचेरी और तीसरा अंडमान निकोबार, यहाँ पर तीनों जगह पर जो प्रशासक है उन्हें उपराज्यपाल के नाम से जाना जाता है। और आपका जम्मू कश्मीर के भी राज्यपाल को, जम्मू कश्मीर के प्रशासक को भी उपराज्यपाल के नाम से जाना जाता है। और बाकी जो भी हैं सबको प्रशासक बोला जाता है। और चंडीगढ़, चंडीगढ़ यूटी है, वहाँ के जो प्रशासक हैं उन्हें मुख्य, मुख्य आयुक्त के नाम से जाना जाता है। आगे चलेंगे आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर आठ, हाजी हुसैन अंसारी जिनका निधन अक्टूबर 2020 में इनका निधन हुआ, यह किस राज्य के अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री थे? और आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए, यह झारखंड राज्य के अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री थे जिनका हाल ही में निधन हुआ। इन्होंने कोरोना को तो मात दे दी, लेकिन जिंदगी से यह मात हार गए। इन्हें कोरोना संक्रमित हुआ था, पॉजिटिव हुए थे, इन्हें अस्पताल में भर्ती किया गया था। बाद में जब इन्हें चेक किया गया तो यह निगेटिव हो गया, लेकिन कोरोना ने इन्हें काफ़ी क्षति पहुंचाया, इनके पूरा हृदय में संक्रमित हो गया था कोरोना का, और कार्डियक अरेस्ट से इनकी मौत हो गई। आगे चलेंगे आज के अगले क्वेश्चन के। क्वेश्चन नंबर नौ, सभी चार क्वाड देशों के विदेश मंत्रियों की मेजबानी कौन सा राष्ट्र करेगा? क्वाड देशों के विदेश जो मंत्री हैं उनकी मेजबानी हुई है और इसका मेजबानी किया है जापान ने, यानी ऑप्शन भी आपका सही है। जापान की राजधानी टोक्यो में यह शुरू हुई थी और इसमें चार देश हैं, जापान, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका। ये चार देश हैं, जापान, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका, चार देशों हैं। यह दो दिन की इसकी बैठक होगी, दो बैठक किसकी बैठक होगी तो विदेश मंत्रियों की बैठक होगी। और यह बैठक जो होगी चीन को घेरने का, चीन का जो अक्रमा आक्रामक जो रूप है इसको कंट्रोल करने के लिए इसकी बैठक हो जाएगी और इसे बनाया भी गया था। आगे चलेंगे आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर दस, भारत के कौन से उद्योगपति हैं जिन्हें Indo American chamber of commerce यानी आईएसीसी के द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया जा रहा है? पहली बार ऐसा हो रहा है कि लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया जा रहा है और यह किसे दिया जा रहा है तो Indo American chamber of commerce के द्वारा दिया जा रहा है। किसे दिया गया? Option C Ratan Tata. Tata group के मालिक हैं रतन टाटा, इन्हें यह अवार्ड दिया गया। यह अवार्ड जो है भारत और यूएसए के बीच में व्यापार संबंध में जो महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, जो अच्छा व्यापार करता है, व्यापार के लिए जो बहुत सारे अच्छे कदम उठाता है, उन्हें यह अवार्ड दिया जाता है। और ग्लोबल लीडरशिप में जिन्होंने जीवन भर की उपलब्धि के लिए यह अवार्ड दिया जाता है, लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड। पहली बार आई ए सी सी यह अवार्ड किसी व्यक्ति को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड पहली बार इसे दिया जा रहा है। अब ए आई सी सी जो है यह एक International Organization है और इसका भारत का राष्ट्रीय अध्यक्ष है पूर्णचंद्र राव सुरपैने, इसके भारतीय अध्यक्ष है और इसका भारत में मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में। दोस्तों आज का वीडियो यहीं पर खत्म होता है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा होगा, इससे कुछ इन्फॉर्मेशन मिला होगा, आप वीडियो को एक लाइक कर देंगे। आपके लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है और हमें अच्छे अच्छे वीडियो लाने के लिए प्रेरित करता है। अगर आपका कोई सुझाव होगा तो कमेंट बॉक्स में आप अपना सुझाव निश्चित तौर पर हमें देंगे। वीडियो का PDF लेना होगा तो PDF के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाएंगे। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। दोस्तों वीडियो को शेयर कर देंगे, जो भी पढ़ने वाले हैं Current Affairs जिनको चाहिए, जो भी पढ़ते हैं एग्जाम देते हैं Current Affairs तो उनको ज़रूरी है ही, उनके साथ आप शेयर कर देंगे। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर आपको Current Affairs के साथ साथ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी मिलेंगे और अपडेट भी मिलते रहेंगे। वीडियो को पूरा देखने के लिए, अंत तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।